Hello guys, welcome back to our YouTube channel my education support, myself Anamika. और पिछली वीडियो में हमने बात किया था डाइजेशन इन ह्यूमन बीइंग, जिसमें आपने अलग-अलग पार्ट के बारे में काफ़ी डिटेल में पढ़ा था। और इस वीडियो में हम बात करेंगे digestion in grass eating animals, यानी कि हम ऐसे Animals के बारे में बात करने वाले हैं जो ग्रास को खाते हैं, यानी कि जिनका भोजन जो है वो क्या है, ग्रास। और गाइस अगर इससे पहले की वीडियो आपने नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहां से देख सकते हैं। और चलिए हम कंटिन्यू करते हैं आगे की इस वीडियो को। तो अगर हम बात करें Grass Eating Animals का, तो आप जानते हैं कि उसमें कई सारे Animals आ सकते हैं, जैसे कि cows, buffaloes and the other grasses eating animals as like goat वगैरह आ सकती हैं, जो कि आप देखते होंगे कि वो ग्रास खाने के बाद, यानी कि अपना भोजन लेने के बावजूद भी वो क्या करती हैं, कंटिन्यू च्यूइंग करती रहती हैं, यानी कि वो कुछ ना कुछ तो है जो खाना खाने के बाद भी उसकी जुगाली करती रहती है। तो इसका रीज़न यहाँ पे बताया हुआ है कि actually they quickly swallow the grass and store in a separate part of the stomach called rumen. ठीक है, ये आसानी से ग्रास को खा लेती हैं और खाने के बाद इनके स्टोमक में एक कंटेनर जैसा होता है जहाँ पे ये क्या करती हैं कि उसके कुछ पार्ट्स को स्टोर कर लेती हैं, जिसका नाम क्या है, र्यूमन नाम है। Here the food gets partially digested and is called a cud. ठीक है, जहाँ पे आराम से फूड क्या होते हैं, डाइजेस्ट हो जाते हैं और इन्हें हम कहते हैं cud. Okay, but later the cud returns to the mouth in the small lumps and the animals chews it. ठीक है, यानी कि देखिए आप यहाँ देख सकते हैं कि ये र्यूमन है, र्यूमन में कुछ खाना जो है जाके डाइजेस्ट हुआ है और बाद में उसी र्यूमन से एक लम्स के द्वारा जो भी उस Animals ने खाया है वो उसके मुंह के पास आता है और फिर इसके बाद Animals क्या करते हैं, उसको च्यूइंग करना शुरू करते हैं। This process is called the rumination और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, rumination. And this animals called ruminants. और ऐसे Animals जिसमें रूमिनेशन की प्रोसेस होती है उन्हें हम बोलते हैं ruminants. Okay, the grass is rich in cellulose. Grass में क्या होता है, सेलुलोज होता है। ठीक है, ये एक फैब्रिक होता है, कह सकते हैं एक धागे की तरह होता है, सेलुलोज होता है, जो कि नॉर्मल ह्यूमन बीइंग या फिर Animals इसको नहीं डाइजेस्ट करवा सकते। ठीक है, अ टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट जिसमें बताया हुआ है many animals including humans can not digest cellulose. Ruminants have a large sac like structure between the small intestine and large intestine. Large intestine और स्मॉल इंटेस्टाइन के बीच में रूमिनेशन जो होता है वो प्रोसेस होता है और एक सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि आप इस फिगर में देख सकते हैं। यही क्या है आपका रूमिनेंट्स है।
The cellulose of the food is digested here by the action of certain bacteria. ये जो सेलुलोज होते हैं जो कि ग्रास वगैरह में पाए जाते हैं, तो सेलुलोज जो होते हैं ये आसानी से तो डाइजेस्ट नहीं होते, इसलिए इसके लिए एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया होती है, ठीक है, जो इसको डाइजेस्ट करवाती है, which are not present in human. और ये बैक्टीरिया ह्यूमन में तो प्रेजेंट नहीं होती, इसलिए सेलुलोज क्या होता है ह्यूमन बॉडी में या कह सकते हैं एनिमल में डाइजेस्ट नहीं होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि सारे Animals के पास डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होते, इनफैक्ट कुछ Animals के पास तो माउथ ही नहीं होते, ठीक है। तो कुछ Animals के पास माउथ एंड डाइजेस्टिव सिस्टम दोनों होते हैं और कुछ के पास नहीं होते। Then how did they acquire and digest food. तो जिस एनिमल के पास ना तो माउथ होता है ना ही डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, तो आपको इस पर सोचना चाहिए कि वो एनिमल अपना लाइफ प्रोसेस कैसे चला रहा होगा, कैसे वो डाइजेस्ट कर रहा होगा, कैसे वो खाना पानी ले रहा होगा, ठीक है। तो इन Animals के बीच में ही आता है एक ऐसा एनिमल जिसका नाम है Amoeba, ठीक है। वो अपना digestion System यानी कि अपना लाइफ प्रोसेस कुछ इस तरीके से चलाता है कि उसके पास ना तो माउथ है ना ही डाइजेस्टिव सिस्टम है। तो चलिए उसके बारे में पढ़ते हैं। Feeding and digestion in amoeba. Amoeba में फीडिंग कैसे होती है, यानी कि वो खाना कैसे लेता है, कैसे डाइजेस्ट करता है। तो amoeba is a microscopic single cell organism found in a pond water. Amoeba क्या है, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म से जिसके पास एक अकेली सेल होती है, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक यानी बहुत छोटा सा होता है। Amoeba has a cell membrane, इनके पास क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन होता है, जो कि इसके पहले वीडियो में आपको सेल मेम्ब्रेन के बारे में हमने बताया था। A rounded dense nucleus and many small bubbles like vacuoles, ठीक। तो राउंडेड फॉर्म में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जो कि न्यूक्लियस दिया हुआ है एंड बबल्स लाइक वैक्यूल्स, और वैक्यूल्स के बारे में भी बताया। इनके साइटोप्लाज्म में वैक्यूल्स एंड न्यूक्लियस होता है। Amoeba constantly change its shape and position, वो अपने प्लेस और अपना शेप दोनों चेंज करता रहता है। It pushes out one or more finger like projection called pseudopodia, ठीक है। इनमें क्या होता है कि एक फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि इनका मतलब पूरा प्रोजेक्शन को दिखाता है, जो कि आप यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। इसके सहारे ही वो मूव करता है, तो इन्हें हम बोलते हैं स्यूडोपोडिया, ठीक है। स्यूडो मतलब ही होता है झूठा और पोडिया मतलब होता है चेंजिंग हुई, ठीक है। यानी कि एक झूठा शेप इसका होता है जो हमेशा बदलता रहता है। और false feet for movement and capture of food, और ये क्या करते हैं कि उसी के सहारे ये फूड को कैप्चर करते हैं। Amoeba feeds on some microscopic organism. ये Amoeba क्या होता है कि छोटे-छोटे माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म की फीडिंग करता है, यानी उन्हें लेता है, खाता है। व्हेन इट सेंसेस फूड, जब वो फूड को अपने उस फिंगर लाइक स्ट्रक्चर या फिंगर लाइक प्रोजेक्शन से उस ऑर्गेनिज्म को सेंस करता है। Pushes out pseudopodia around the food particles and engulfs it. ठीक है, ऑर्गेनिजम्स को क्या करते हैं, अपनी तरफ खींचते हैं और उनको इंगल्फ कर जाते हैं। The food becomes trapped in a food vacuole. Amoeba के पास ना ही डाइजेस्टिव सिस्टम होता है ना ही माउथ होता है। तो ये क्या करते हैं, सूडोपोडिया जो कि अभी आप नाम सुने, जो कि एक, अ, प्रोजेक्शन होता है फीट लाइक, उससे क्या करते हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को पकड़ते हैं और फिर ट्रैपिंग करते हैं उसका फूड वैक्यूल में। फूड वैक्यूल में क्या करते हैं, सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ट्रैप्ड हो जाते हैं। Digestive juices are secreted into the food vacuole. Digestive juice जो भी उस ऑर्गेनिज्म से जो भी उनका शिकार है उनसे निकलते हैं और फूड वैक्यूल में उसका जूस जो होता है सीक्रेट होता है, जिससे उनकी लाइफ प्रोसेस चलती है। They act on the food and break it down into simpler substance. Food को लेते हैं और उसके बाद उसको छोटे-छोटे पार्टिकल में तोड़ देते हैं। Gradually the digestive food is absorb, और ये एब्जॉर्प्शन करते हैं डाइजेस्टिव जूस का। The absorb substance are used for growth, maintenance and multiplication. ये एब्जॉर्ब जूस जो कि सिक्रेट हुआ था उनका ये क्या करते हैं, उसके हिसाब से अपना ग्रोथ करते हैं, खुद को मेंटेन करते हैं और मल्टीप्लिकेशन यानी कि अदर प्रोसेस जो भी है उसको करते हैं। The undigested residue of the food is expelled out by the vacuole. Vacuoles के द्वारा ही वो अनडाइजेस्टेड रेसिड्यू को बाहर कर देते हैं। The basic process of digestion of food and release of energy is the same in all animal. जैसा कि आपको पता है कि, अ, फूड को लेने की प्रोसेस और अनवांटेड फूड पार्टिकल को बाहर निकालने की प्रोसेस सारे एनिमल्स में क्या होता है, कॉमन होता है। In a later chapter, you will learn about the transport of food absorbed by the intestine to the various part of the body, जो कि मैंने आपको बहुत अच्छे से डिटेल में समझा। मैं फिर से आपसे कहती हूँ कि अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, तो आप फिर से उन्हें देख लीजिए ताकि आपको आगे के टॉपिक सारे क्लियर हो जाए। इस चैप्टर में यही था और इस वीडियो में ही इस चैप्टर का एंड होता है। और गाइस अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक के वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.